बूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए किसी की जान जाती है तो जाए पर नशा बेचने वाले मोटे मुनाफ़े के चलते इस धंदे को करने से बाज नहीं आ रहे पिछले 15 दिन में दो यूपा नशे की बेन चड़ गए है ऐसा ही एक मामला थाना दमटाल के अंद्रगत सामने आया है प्रापत जानकारी के अनुसार बीपिन कुमार उमर 32 साल स्पुतर टोलूराम बासी इंदपूर तैसील इंदोरा कल सुबह अपनी माता को गेहूं की कटाई के लिए खेतों में छोड़ कर काम पर जानने के लिए निकला लेकिन घर नहीं लोटा जिसकी आज सुबह तलाश शुरू की गई तो पंद्रोरी मोट पर उसकी बाइक ग्रीन लैंड स्कूल के पास खड़ी पाई गई तलाश करने पर नजदीक ही जाडियों में उसका शर्म मिला जिसके बाज्यों में नशे का टीका भी बीच में ही फंसा हुआ था मृत्तक की पहशान गाम के उपर परदान अजे सिंग गुलेरियन ने की बपुलीस थान ने डेमटार को सुचित किया जिस पर तुरत कारेवाही करते हुए एस आई रमेश बैंस मौके पर पहुंचे बशब को कबजे में लेकर धारा 174 के तहट मामला देश करके अगामी कारेवाही अमल में लाई जा रही है जब इस विशे पर ग्राम पंचाइद इंदपूर के उपर पदान अजे सिंग गुलेरिय से बात की तो उन्होंने कहा कि आज पर देश का युबा नशी की लत्में फंसकर अपना जीवन खाग कर रहा है उन्होंने कहा कि जब तक सिर्कार नशा माफिय के खिलाब कोई सक्त कानून नहीं लाती तक तक ये नशा माफिया नशा बेचकर युँ ही हमारे युबाओं को काल का ग्रास मनाता रहेगा हिमाची प्लस नियूज के लिए इंदोरा से रमन कुमार की रिपोर्ट बीती आदों से नाता सहिशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा ये एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए